Hello friends, today we will discuss about PCOD। आजकल PCOD एक बहुत आम समस्या है। हर 4 या 5 महिलाओं में से PCOD एक महिला को होती ही है और 70% महिलाओं को तो पता ही नहीं होता कि PCOD होती क्या है। तो चलो फ्रेंड्स, आज हम इसी बारे में आपको बताते हैं कि PCOD क्या होती है, इसके क्या क्या सिम्टम्स होते हैं और मेंसेस क्यों इरेगुलर हो जाते हैं, फीमेल क्यों कंसीव नहीं कर पाती है। इन सभी चीज़ों के बारे में देखती रहिए मेरा ये वीडियो एंड तक। तो PCOD क्या है? PCOD एक ओवरी में होने वाली disease है जो कि हार्मोन्स के इम्बैलेंस की वजह से होती है। PCOD जो है वो एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स की इम्बैलेंस की वजह से होती है। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन जो है वो हमारे ओवम को मैच्योर करते हैं और उसे रिलीज़ करने में हेल्प करते हैं, जिससे कि ओव्यूलेशन की प्रोसेस होती है। किंतु इसकी कमी के कारण जो है एग है वो मैच्योर तो हो जाते हैं पर रिलीज़ नहीं हो पाते, जिसके कारण मेंसेस जो हैं वो इरेगुलर हो जाते हैं और प्रेगनेंसी भी कंसीव नहीं हो पाती है। और ओवरी का साइज़ जो है वो दिन पे दिन बढ़ने लगता है, इसके कारण फीमेल को पेल्विक पेन होने लगता है और मेंसेस जो है वो इरेगुलर हो जाते हैं। अब हमें देखते हैं कि इसके कॉजेज़ क्या क्या हैं, ये किस वजह से होता है। तो सबसे पहले इसका कॉजेज़ होता है हमारी लाइफ स्टाइल में जो है वो बिल्कुल चेंजेस आ गया है, हमारे खान पान में चेंजेस आ गया है। आजकल लोग फास्ट फूड, जंक फूड का यूजेस बहुत ज़्यादा करने लगे हैं, जिसकी वजह से हमारी लाइफ स्टाइल चेंज हो गई है। लोग टाइम से सोते नहीं हैं, उनका खान पान ठीक नहीं है। तो इस तरह से बहुत सारे जो हैं वो लाइफ स्टाइल में चेंजेस की वजह से ये परिवर्तन होते हैं और हार्मोन्स इम्बैलेंस हो जाते हैं। सेकेंड जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो होता है जेनेटिक डिसऑर्डर, मतलब आनुवांशिकता। जैसे कि हमारे फैमिली में यदि किसी को, हमारी मदर को या सिस्टर को या फिर फैमिली में और भी किसी को ये डिसऑर्डर होता है तो हमें भी होने के चांसेस इसमें बहुत ज़्यादा होते हैं। थर्ड जो होता है वो होता है production of androgen. Androgen hormones का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होने लगता है। वैसे तो जो फीमेल होती हैं उनमें जो एंड्रोजन हार्मोन होता है वो बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी में होता है, कम मात्रा में होता है। लेकिन जब हार्मोन्स इम्बैलेंस हो जाता है तो एंड्रोजन का जो प्रोडक्शन है वो बहुत अधिक मात्रा में होने लगता है, जिसकी वजह से मेन लाइक सिम्टम्स दिखने लगते हैं, जैसे कि हेयर्स ग्रोथ होना, चिन पे, अपर लिप्स पे और फेस पे पिंपल्स होना। और इसमें एक मोस्ट इम्पोर्टेंट सिम्टम्स जो होता है वो जिसे कहते हैं हम एकेंथोसिस नाइग्रिकेंस। एकेंथोसिस नाइग्रिकेंस क्या होता है? एकेंथोसिस नाइग्रिकेंस जो होता है वो स्किन डिस्कलरेशन होता है। इसका मतलब जिसमें स्किन जो है वो आपकी ग्रे कलर की हो जाती है और डार्क कलर की हो जाती है और थिक हो जाती है। जो मोस्टली हमारी बॉडी में जो फोल्ड्स वाले एरिया होते हैं, जैसे कि नेक वाला एरिया, एक्सिला वाला, ग्रोइंग वाला एरिया, तो इन एरियो में क्या होता है कि जब ये जो फोल्ड्स होते हैं ये थिक हो जाते हैं और यहाँ पे एक डार्क कलर्स की डिस्कलरेशन दिखने लगता है। ओके, तो ये जो हार्मोन है ये मेल हार्मोन होता है मोस्टली, लेकिन फीमेल में भी जब इम्बैलेंस होता है तो इसका प्रोडक्शन ज़्यादा होने लगता है। और उसके बाद हम देखते हैं कि जो खान पान है, खान पान के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। अब हम देखते हैं कि हाइपरटेंशन की वजह से भी ये disease बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। आजकल हर व्यक्ति स्ट्रेस लेने के लिए बैठा है, हर कोई छोटी छोटी बातों में स्ट्रेस लेने लगता है, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो हाइपरटेंशन भी एक इसका एक बहुत बड़ा कारण है। दूसरा होता है टाइप 2 डायबिटीज़ मेलाइटस, जिसको बोलते हैं insulin dependent diabetes. Insulin dependent diabetes की वजह से भी ये प्रॉब्लम होने लगती है। अब हम जानते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में, इसके क्या क्या लक्षण होते हैं। तो सबसे पहला लक्षण है इसका मेंसेस इरेगुलर। मेंसेस इरेगुलरिटीज़ में क्या होता है कि ओलिगोमेनोरिया हो जाता है। ओलिगोमेनोरिया मतलब बहुत 2-2 3-3 महीने तक पीरियड्स का ना आना। और उसके बाद सेकंड सिम्टम होता है weight gain. Weight gain means वजन का बढ़ना, है ना। और थर्ड सिम्टम होता है पेल्विक पेन। जब सिस्ट बढ़ जाता है तो जाहिर सी बात है कि पेल्विक पेन तो होना ही है, मेंसेस नहीं आएंगे तो पेल्विक पेन तो होगा ही, है ना। उसके बाद फेस पे पिंपल्स होना, नींद ना आना, थकान लगना, भूख ना लगना, ये सारे सिम्टम जो है इसमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद आते हैं इसके हम इसमें क्या क्या ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो मोस्टली जो है इसमें जैसे कि पीरियड्स नहीं आते हैं तो जो डॉक्टर्स हैं वो कंट्रासेप्टिव पिल्स देते हैं। जो फीमेल कंसीव नहीं करना चाहती हैं उनको मोस्टली कंट्रासेप्टिव पिल्स दी जाती है और फिर एंटी एंड्रोजन हार्मोन्स दिए जाते हैं।
और जो फीमेल कंसीव करना चाहती है उनको ओव्यूलेशन इंडक्शंस दिए जाते हैं। इस तरह से तरह तरह के जो ट्रीटमेंट्स होते हैं। उसके बाद एक सर्जिकल ट्रीटमेंट होता है जिसमें ओवरी का जो ड्रिलिंग की जाती है। तो ये सारे जो सिम्टम्स होते हैं इन सबको क्लियर किया जा सकता है प्रॉपर ट्रीटमेंट देके। और मेन जो हमारे जो हार्मोन इम्बैलेंस होते हैं वो हमारे फूड सप्लीमेंट की वजह से होते हैं। तो हमें फूड सप्लीमेंट में कौन कौन से प्रोडक्ट्स लेना चाहिए, कौन सी चीज़ों को हमें अवॉइड करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि हमें जो फाइबर्स फूड होते हैं जिनमें फाइबर्स की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है वो प्रोडक्ट्स हमें लेने चाहिए, है ना। और हमें मोस्टली जो है वो ओमेगा 3 जो कि फैटी फिशेस में होता है वो हमें लेना चाहिए। प्रोटीन्स वाले फूड ज़्यादा लेना चाहिए, प्रोटीन युक्त फूड्स लेना चाहिए। फ्रूट्स की मात्रा हमें बढ़ा देनी चाहिए, पपाया, एप्पल, है ना। और मोस्टली बहुत सारे जो ऐसे फल हैं जिनमें प्रोटीन की मात्रा होती है वो सारी चीज़ें लेनी चाहिए। और हमें एक्सरसाइज करना चाहिए प्रॉपरली। आजकल क्या होता है कि लोग एक्सरसाइज पे ध्यान नहीं देते हैं, जिसके कारण उनका वेट गेन होने लगता है। तो एक्सरसाइज करना चाहिए, खान पान पे ध्यान देना चाहिए और वेट को रिड्यूस करने के लिए मैनेजमेंट लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, PCOD और PCOS दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। PCOD means होता है polycystic ovarian disease और PCOS मतलब होता है polycystic ovarian syndrome. Syndrome means क्या होता है कि बहुत सारी जो डिसीजेस होती हैं उनका एक कलेक्शन होता है सिंड्रोम, और disease जो होती है वो एक ही disease होती है। तो सिंड्रोम में बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। तो दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, तो हम भी इनका जो ट्रीटमेंट है वो इनके अकॉर्डिंग हम ले सकते हैं। So friends, this is all about PCOD। आप मेरा ये वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.